नमस्कार विवव दुनिया समाचार में आपका अस्वागत है पेशें आज की प्रमुक्क खबरें ब्रुसल्स में तीन धमाके पचीस से ज़्यादा लोगों की मौत डेल्जियों के बुरुसल्स में मंगलवार को तीन सिल्सले बार धमाके हुए जिसमें 25 से ज्यादा लोगों की मौत हो गए जबकि 35 से अधिक लोग घायल हो गए आधिकार एक सुतरागल सार हवाई अड़े पर सुभए दो जबरदफ आत्मगाती हमले हुए इसके कुछ अंतराल के बाद राजधानी के मेट्रो स्टेशन पर भी धमाके की आवाज सुनी गई इसके बाद सभी मेट्रो स्टेशनों को बंद कर दिया गया बिल्जियन पबलिक ब्राटकाफटर आर्टी बी एफ तथा बिल्जिया अजनसी के अनुसार हवाई अड़े पर पहले गोली बारी की आवाज़े सुनी गई और इसके बाद धमाके किये गए धमाके से पहले अर्वी में कुछ चिलाने की आवाज़े भी आई इसमें फराज ने ट्वीट में कहा है कि इस हाथसे में एक भारती महला घायल हुई है जैनी छातर संग अज्यक्ष कनहिया कुमार की राहूल गांधी से मुलाकाट देश द्रोह का आरोब छेल रहे जबहरलाल नहरू बश्यक्ष द्याले चातर संगर नेता कनहिया कुमार ने मंगलवार को यहां कांग्रेस सुबाद जैक्ष राहूल गांधी से मुलाकाट की कनहिया कुमार सुबह ग्यारा बज़े जैनी यू के चातरों के एक प्रदेदी मंडल के साथ गांधी के तुगलक लेनिस्टित सरकारी आवासवर पहुंचे और करीब एक घंटे वहां रहे इस मुलाकाट के बाद कांग्रेस की चातर एकाई एनस्टियूए ने बयान जारी करके कहा कि कनहिया जैनी यू के चातरों को समर्थन देने के लिए गांधी को धन्यवाद देने के लिए उनसे मिले थे गांधी और कनहिया की मुलाकाथ पर भाज़ पारी ता शाहनवाज हुसान ने कहा कि पूरा देश देख रहा है कि जेनियो में देश भी रोजी नारे लगाने वालों को गांधी और उनकी कांग्रेश पार्टी किस तरह गले लगा रही है ज़ियों ने राफरगान को कहा गुलामी गाथा बिहार मेरे फकतारूर जन्तदल उन्थाली उनाइटेट के विधान, पार्षत राणा, गंगे शर्पораसाँ सिंग के राफरगान को गुलामी गाता कहे जाने पर मенगलवार को यहां लोगों ने जम कर खांगामा किया सिंह ने समफ्ती पुल में पटेल मैदान में जिला प्रशाषन की और से आयजित बिहार दिवस्तमारो के दोरान भाशन देते हो कहा कि राफ्रगान जनगन मन अधिनायक जये भारत भागे बिधाता गुलामी की गाता है इसके फ्थान पर ये है मेरा बिहार गीत को राफ्री गीत गोशिट किया जाना चाहिए सिंके ऐसा कहने के बाद समारों में मुझद नेताओं और लोगों ने हंगामाश शुरू कर दिया में ताओं ने एक स्पर में कहा कि जदियू पारशर ने राफ्री गान को गुलामी की गाता कहकर अध्देश द्रोह किया है उज्जेन में मिला विस्पोटक एक पुलिस काउंस्टेबल की साजिश मदब देश के उज्जेन में सिहफ्त के बो मुझद एक महीने पहले एक होटल में विस्पोटक सामागरी के मामले में मदब देश पुलिस के आतंकबाद निरोदक दफते ने दो लोगों को हिरासत में लिया है इसका आतंकबाद से कोई लेना देना नहीं है तरफ एक कांस्टिबल अपने साथियों को फसाने के लिए साजिश रची थी एटीस महानी रिक्षक संजीव शमी ने बताए कि एक नीजी सुरक्षा एजन्सी में काम करने वाले सुशील मिश्रा ने होटल के कमरे में विस्पोटकों से भरा वैग रखा था बहस के पहले अशुक नगर के एक ख़दान में काम करता था जहां उसने उस्पोटक एकत्रित किये ने बताए कि पूरे मामले के पीछे इंदर लोका एक पुलिस में पदफ्त आरक्षक आशीश चंदेल का दिमाग था जिसने अपने पुछ से करमी को फसाने के लिए ये साजिश रची थी शमी ने बताए कि दो दिश्वलब साथ साथ किलो विस्पोटक पचीफ डिटोनेटर और साथ मीटर लंबा वायर बरामत किया गया है चोरी हो सकते हैं पाकिफ्तान के परमानों हतियार अमेरिका के गैर फरकारी संगठने चेता है कि पाकिफ्तान ने गैर सामरिक परमानों हतियारों की तरफ रुक किया है और इसी के साथ उसके परमानों हतियार चोरी का खतरा बढ़ गया है अमेरी की Think Tank, Harvard Kennedy School की ओर फेज जारी डिपोर्ट Preventing Nuclear Terrorism Continuous Improvement और Dangerous Decline में कहा गया कि कुल मिलाकर पाकिस्तान में परमनचोरी का खतरा बहुत बढ़ गया है इसके अनुसार दिर्काली नाधर पर देश के ढहने या उस पर अतिवादियों के कबजे की आशंकाओं को खारिज नहीं किया जा सकता यह थी अब तक के मखे समाचार और ज़्यादा जानकारी के लिए लोग इन कीजे हमारी वेब साइट www.webdunia.com नमस्कार